Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपना कंज्यूमर प्रोटेक्शन चैप्टर स्टार्ट करेंगे और consumer protection chapter consumer protection act 2019 के अकॉर्डिंग करेंगे। हालांकि गाइस पुराने सेशन में 1986 होता था, 1986 से अब 2019 हो गया है, बट ज़्यादा फर्क नहीं है। सिर्फ एक चीज़ में थ्री टायर रिड्रेसल कमीशन में चेंज आया है। उसके अलावा जो टॉपिक है कंज्यूमर की definition, who can file a complain, सारी चीज़ें सेम है 1986 और 2019 की। सिर्फ थ्री टायर रिड्रेसल में अमाउंट का चेंज आया, तो उसके लिए आपको ज़रूर नए सेशन के हिसाब से यानी कि 2019 के अकॉर्डिंग एक्ट के अकॉर्डिंग पढ़ना है। यहाँ पर case studies गाइस मैं 2019 एक्ट के अकॉर्डिंग ही कराऊंगी। सो, सबसे पहले गाइस आपको पता है ये चैप्टर बहुत आसान सा है, आपको आना चाहिए, इजी चैप्टर है हमारी बुक का। इसके लिए आपको अपनी बुक एक बार ज़रूर पढ़नी है ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो। छह राइट कंज्यूमर के कौन से होते हैं आपको पता होना चाहिए। चलो अब स्टार्ट करती हूँ गाइस, ताकि जो भी चीज़ें बीच बीच में आएंगी हमारी केस स्टडी में वो सारी चीज़ें मैं आपको समझा सकूँ, राइट। तो सबसे पहले केस स्टडी देखते हैं जिसमें उन्होंने हमसे बोला है you suggest to both the solution to their problem. हमसे बोल रहे हैं हम सजेस्ट करें उनकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। ओके, अपनी ज़िंदगी की तो सॉल्व होती नहीं, इनकी करते हैं। चलो, mister Deepak purchased a new vehicle for 80 lakh. Mister Deepak ने गाइस न्यू व्हीकल खरीदा 80 लाख का। And his friend mister Sahu purchase a new vehicle for 2 crore. Sahu ने 2 करोड़ का खरीदा है। After a few days it was found that both vehicle were defective. दोनों के व्हीकल गाइस खराब निकले हैं। They are thinking to whom they should complain about it. वो किसको कंप्लेन करें? तो देखो आपको पता है तीन हमारा थ्री टायर रिड्रेसल कमीशन है जिसमें डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट है, नेशनल है। डिस्ट्रिक्ट में गाइस कहाँ तक 1 करोड़ तक के मामले आते हैं, जबकि 1 करोड़ से 10 करोड़ तक के मामले आपके स्टेट में आते हैं और 10 करोड़ से ज़्यादा के मामले आपके नेशनल में आते हैं। तो यहाँ पर 80 लाख तक का मामला किस में आएगा? हमारे डिस्ट्रिक्ट में आएगा, जबकि 1 से 10 करोड़ के मामले हमारे स्टेट कमीशन में आते हैं। तो जो साहू है वो स्टेट कमीशन के पास जाएगा और 80 लाख वाला मिस्टर दीपक कहाँ जाएगा? डिस्ट्रिक्ट कमीशन में। इसके बाद समझ आया ये कंसेप्ट, ये, अ, जो डेज है, डेज भी गाइस इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है और अमाउंट भी इंपॉर्टेंट है। तो डिस्ट्रिक्ट में 1 करोड़ तक के मामले, 1 से 10 करोड़ के स्टेट में और 10 करोड़ से ज़्यादा के नेशनल में। इसके बाद गाइस नेक्स्ट केस स्टडी है, tell whether Manisha can file appeal in a Supreme Court, clarify your answer. हमें बताना है कि मनीषा जो है सुप्रीम कोर्ट में, अ, फाइल कर सकती है केस या नहीं। तो Manisha purchase a new car for 15 lakh. Manisha ने 15 लाख की नई कार खरीदी है। Immediately after the purchase she notice some defect in its engine. Engine भाई खराब निकला।
Soon she contacted the dealer but the dealer paid no heed to her complaint. Dealer ने ध्यान नहीं दिया गाइस उसकी कंप्लेंट पर। Then she filed her complaint with the district commission. उसने डिस्ट्रिक्ट कमीशन में कंप्लेंट फाइल करी। She was not satisfied the decision. उसका डिसीजन से, डिस्ट्रिक्ट कमीशन के डिसीजन से वो सेटिस्फाइड नहीं होती है। उसके बाद वो क्या करती है, she filed an appeal against the decision with the state commission. वो डिस्ट्रिक्ट से अबव जाती है स्टेट कमीशन के पास। She was not satisfied even with the <laughs> वो स्टेट कमीशन के डिसीजन से भी सेटिस्फाई नहीं होती। Now she challenge the decision of the state commission before national. अब वो स्टेट से जाती है नेशनल के पास। Manisha was not satisfied with the decision of national commission also. National commission से भी उसे संतुष्टि नहीं मिली है। अब हमें बताना है tell whether Manisha can file appeal in the Supreme Court, क्योंकि नेशनल कमीशन के ऊपर आता है सुप्रीम कोर्ट। तो क्या मनीषा सुप्रीम कोर्ट में जा सकती है गाइस? तो नहीं जा सकती, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में 10 करोड़ से ज़्यादा तक के मामले लिए जाते हैं जो सीधा नेशनल कमीशन में आते हैं और उन्हीं को उसमें लिया जाता है। तो ये मामला जो कि 15 लाख का है नहीं जा सकता, और क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से स्टेट उसमें होके जा रहे हैं, तो जो सीधा हमारे नेशनल कमीशन में आते हैं 10 करोड़ से अबव के मामले वही सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। तो यानी कि मनीषा सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकती। अब आगे बढ़ते हैं गाइस अपनी थर्ड केस स्टडी पर, जिसमें इन्होंने हमसे पूछा can Mohini appeal against the decision of the district commission. क्या मोहिनी डिस्ट्रिक्ट कमीशन के अगेंस्ट अपील कर सकती है? Give reason in support of your answer. Okay, Mohini का बर्थडे था। Her mother gave her a pair of a gold earring. उसकी मम्मी ने उसे गोल्ड इयरिंग दिए। After a 1 month Mohini observe that the earring are losing their shine. Earring पर से शाइन जाने लगी। She check the mark on the earring and found that it was not a proper all hallmark नहीं था गाइज उसके ऊपर। And her mother had been cheated by the shopkeeper, यानी कि उसकी मम्मी को धोखा दिया दुकानदार ने। So she filed a complain in the district commission which rejected it. तो वो कंप्लेन फाइल करती है डिस्ट्रिक्ट कमीशन में। सो डिस्ट्रिक्ट कमीशन उसकी कंप्लेन को रिजेक्ट कर दे कर देता है। उसके बाद not satisfied by the decision of the district commission, she was very much disturbed and after 2 months decide to appeal further. 2 महीने के बाद अब वो फर्दर अपील करना चाहती है, तो क्या गाइज वो कर सकती है? सो, देखो, डिस्ट्रिक्ट के बाद अगर वो स्टेट में जाना चाहत, जाना चाहती थी तो उसके पास समय था 45 दिन का। 45 दिन के अंदर वो स्टेट कमीशन के पास जा सकती थी, बट उसे हो गए 2 महीने, तो वो नहीं जा सकती क्योंकि 45 दिन क्रॉस करने के बाद हम अपना राइट खो देते हैं स्टेट कमीशन के पास जाने का। और स्टेट कमीशन में कितना होता है डेज, अगर आप स्टेट कमीशन के डेज से सेटिस्फाई नहीं होते गाइस तो आप नेशनल में जाना चाहते हो तो आपके पास सिर्फ 30 डेज होते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट में 45 दिन मिलते हैं आपको आगे बढ़ने के लिए, स्टेट में 30 दिन मिलते हैं और नेशनल में भी 30 दिन मिलते हैं। तो ये डेज ज़रूर याद रखने हैं, इस पर मेरी शॉर्ट्स बनी है गाइज, उसे ज़रूर देखना, एक बार रिपीट कर करके देखना ताकि ये सारी चीज़ें आपके माइंड में बैठ सके। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मोहिनी की, तो मोहिनी नहीं जा सकती क्योंकि वो 2 महीने बीतने के बाद अगर सोचे तो वो अपना राइट खो चुकी है। उसके बाद है गाइस नेक्स्ट केस स्टडी, जिसमें can Raman appeal against the decision of the district commission, give reason in support of your answer. क्या रमन अपील कर सकता है डिस्ट्रिक्ट कमीशन के अगेंस्ट? तो अब पहले रमन की स्टोरी पढ़ते हैं। Raman purchase a new car from a Rahul motor for 25 lakh. Raman ने गाइस 25 लाख की कार खरीदी। He was offered free insurance for the first year, उसको पहले साल का फ्री इंश्योरेंस मिला। And the 3 free servicing to be availed after the car had covered 5000 kilometre, 10,000, 15 kilometre पर वो फ्री सर्विस करा सकता था। When Raman took the car for the first free servicing, he was told that the car was not new and first service had already been availed on this car. यानी कि उसको नई कार की जगह पुरानी चेप दी जाती है, जो कि बड़े ही गलत बात है। He felt cheated, of course उसके साथ धोखा हुआ है, and filed a complaint in the district commission, और वो डिस्ट्रिक्ट कमीशन में कंप्लेंट फाइल करता है। Being not satisfied with the decision of the district commission, अब डिस्ट्रिक्ट कमीशन जो फैसला सुनाता है वो उससे सेटिस्फाइड नहीं होता। After a 2 month he decided to file an appeal against it. तो यहाँ पर इन भैया ने भी अपना अधिकार खो दिया क्योंकि 45 दिन का समय था डिस्ट्रिक्ट के फैसले से आगे बढ़ने का, यानी कि स्टेट में जाने के लिए उसे सिर्फ 45 दिन थे। डिस्ट्रिक्ट का जब फैसला आता है तब से 45 दिन के अंदर अपील करनी होती है, बट यहाँ पर भी वो 2 महीने बाद जाता है। तो भाई आप अपना राइट खो स-, खो दोगे ऐसे केस में, तो यहाँ पर वो खो चुका है। आगे बढ़ते हैं guys, state the consumer right which Tushar exercise. Tushar लिखा है, मैं तुषार पढ़ूंगी क्योंकि तुषार क्या वर्ड होता है, ठीक है। फिफ्थ केस स्टडी है गाइस हमारी, Tushar bought a packet of chips from a local shopkeeper. कहाँ से? लोकल शॉपकीपर से गाइस वो एक चिप्स का पैकेट खरीदता है। And found that the ingredient given on the label were not legible. भाई लेबल सही से नहीं दे रखे इंग्रेडिएंट उस पर ही complain about it to the company. The company sent a written apology that they will make sure that the existing packets are withdrawn from the market. Market से विड्रॉ करे जाएंगे। And new packets were legible label are soon made available. और सही लेबल के साथ मार्केट में पैकेट्स लाए जाएंगे। अब यहाँ पे तुषार ने गाइस अपना कौन सा राइट एक्सरसाइज किया?
सो गाइस बेसिकली हमें यहाँ पे तुषार का राइट बताना है जो उसने यूज किया। तो तुषार के पास गाइस सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कितने राइट्स अवेलेबल हैं। तो तुषार के पास छह राइट्स अवेलेबल है, एक कंज्यूमर के पास छह राइट्स अवेलेबल होने चाहिए जो आपको पता होने चाहिए क्योंकि एग्जाम पे आते हैं। सो आपको पता होना चाहिए फर्स्ट राइट है राइट टू सेफ्टी, यानी कि हमें जो भी प्रोडक्ट दिया जाता है वो सेफ होना चाहिए। राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, यानी कि जो भी प्रोडक्ट दिया जाता है उसके ऊपर इंग्रेडिएंट लेबल प्रॉपर होना चाहिए, अगर नहीं है तो यानी कि यह हमारे राइट का नुकसान दे रहे हैं। थर्ड है गाइस राइट टू चूज, यानी कि हमारे पास राइट है कि बहुत सारी वैरायटीज में हम अपना चूज करने का ऑप्शन रख सकते हैं, हमें कोई कंपल्स नहीं कर सकता कि आपको यही प्रोडक्ट खरीदना है। राइट टू बी हर्ड, यानी कि हमारी सुनवाई करी जाए, हमें अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम उसकी सुनवाई करा सकते हैं, हम उसकी कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं, that is right to be heard. And right to seek redressal, अगर कुछ कमी निकलती है तो उसके लिए हम उसकी भरपाई के लिए केस कर सकते हैं, that is right to seek redressal. And last होता है guys right to consumer education. Consumer का एक राइट है कि उसके पास सारी एजुकेशन उसके पास अवेलेबल हो, उसका अधिकार है एजुकेशन को लेना अबाउट द क्या मार्केट में चल रहा है, कौन सा प्रोडक्ट चल रहा है, कितने रुपए का है, ये उसका अधिकार है, तो कोई भी उसके अधिकारों को छीन नहीं सकता। तो यहाँ पर बेसिकली तुषार ने कौन सा राइट यूज़ किया? सो गाइस देखो लेबल में कमी थी तो लेबलिंग के लिए उसने वो करा कि भैया आपके जो लेबल है उसमें नहीं प्रॉपर दिख पा रहा, लेजिबल नहीं है, तो उसने अपने कौन से राइट को यूज़ किया, राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, यानी कि हमें जो इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए वो प्रॉपर नहीं मिल रही। लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने और में आंसर दे रखा है राइट टू बी हर्ड, यानी कि उसकी सुनवाई हो सकती है, इसलिए उसने उसका भी राइट यूज़ किया है। ठीक है, तो वैसे अगर पक्के तौर पे बोला जाए तो यहाँ पर जो राइट एक्चुअल में यूज हुआ है that is right to be informed, की भी लेबल में कमी थी और उसने अपना ये राइट पूरा किया कि भैया लेबलिंग पूरी करो अच्छी तरीके से, ऐसा नहीं चलेगा, तो यहाँ पे ये चीज़ आएगी। अब इसके बाद है गाइज नेक्स्ट केस स्टडी जिसमें state the consumer right which Swati exercised. अब स्वाति के बारे में बताना है। Swati bought a box of cheese, a reputed brand from a local shopkeeper से गाइस वो चीज़ खरीद लेती है एक रेपुटेड ब्रांड का, लेकिन on opening the box she found a piece of a stone in the cheese. बताओ चीज़ के अंदर पत्थर निकलते हैं। She reported the matter to the shopkeeper who forwarded her complaint to the concern company. अब वो शॉपकीपर कंपनी में कंप्लेन करता है कि भैया देख लो आपकी चीज़ में तो पत्थर निकले हैं। Within a week, the representative of the company visited Swati's residence with an apology. भाई कंपनी के लोग आते हैं एक अपॉलोजी के साथ, एक माफ़ी के माफ़ीनामा के साथ, और क्या कहते हैं guys, as a replacement offer her a new cheese pack, एक नया चीज़ पैक दिया जाता है विद फोर अदर वेराइटीज। भाई ये एक के साथ चार और अदर वेराइटी के चीज़ मिलते हैं।
As a compensation for the inconvenience to her, जो उसको कंपेंसेशन दिया गया जो उसे, अ, इनकन्वीनियंस हुई कि भाई जो उसने खरीदा खराबी निकली। तो यहाँ पर स्वाति ने गाइस अपने कौन से, अ, राइट को यूज़ किया है? सो, यहाँ पर अगर हम बात करें तो स्वाति ने अपने राइट टू सेफ्टी, क्योंकि जो प्रोडक्ट था वो खाने के लिए था और वो प्रॉपर नहीं निकला, उसमें पत्थर निकले हैं जो कि उसकी सेहत के लिए, उसके दांतों के लिए, उसके मुंह के लिए नुकसानदायक है, तो राइट टू सेफ्टी है। इसके साथ साथ एक राइट और यहाँ झलक रहा है जो आप लिख सकते हो, राइट टू सीक रिड्रेसल, ठीक है, क्योंकि ये case studies एक दो चीज़ों को झलकाती है तो आप दोनों में से एक लिख सकते हो, गलत नहीं होगा। लेकिन हाँ, जहाँ पर क्लियरली मेंशन होगा वहाँ पर आप ऑप्शंस नहीं लिख सकते। यहाँ पर राइट टू सीक रिड्रेसल भी है क्योंकि उससे जो कमी निकली उसको पूरा किया गया, तो जब भी हम लोगों को कंपेंसेशन प्रोवाइड किया जाता है तो राइट टू सीक रिड्रेसल हमारी केस स्टडी में हो तो वो राइट टू सीक रिड्रेसल होगा, ठीक है। उसके बाद गाइस हमारी नेक्स्ट केस स्टडी है suggest him the highest authority where he could appeal against the decision of national commission के अगेंस्ट वो कहाँ जा सकता है। तो नेशनल कमीशन के अगेंस्ट तो वैसे सुप्रीम कोर्ट जाया जाता है, बट क्या ये जा सकता है या नहीं ये पता लगाते हैं। Gaurav purchase a car 15 lakh from an automobile company and found that the air bag were defective. Air bag guys company के अच्छे नहीं हैं and many complain with the company that went unheard, उसकी कोई सुनवाई नहीं होती। He filed a complaint in the district commission, not satisfied the order with the district. उसके बाद वो स्टेट में जाता है, स्टेट से खुश नहीं होता तो वो नेशनल में जाता है, और नेशनल में खुश ना होने पर अब वो कहाँ जाएगा? सो गाइस अब वो कहीं नहीं जाएगा, अब वो अपने घर जाएगा, क्योंकि 15 लाख तक के मामले तो हमारे सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाते, 10 करोड़ से ज़्यादा वाले मामले सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और जो सीधा नेशनल कमीशन में आए होते हैं, तो यहाँ पर वो कहीं पर नहीं जाएगा सुप्रीम कोर्ट में, वो अपने घर जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट केस स्टडी है जिसमें name the redressal agency under the consumer protection act where Ronit Raj can file his complaint. Ronit Raj guys कहाँ फाइल कंप्लेन कर सकता है? रोनित राज एक परचेज करता है स्मार्टफोन 30,000 का from a mobile phone seller on his verbal commitment. अरे वर्बल कमीशन पे, कमिटमेंट पे तो किसी पर विश्वास नहीं किया जा सकता। That the smartphone will be replace in any defect within a span of 6 month. देखो आप किसी की बातों पे तो कतई विश्वास नहीं कर सकते, और वो भी दुकानदार जो बेच रहा है सामान वो कहाँ से आपकी बातों को याद रखेगा, लेकिन उसने उस पर विश्वास करके फ़ोन खरीद लिया 30,000 का कि भाई अगर कोई दिक्कत होती है तो 6 महीने के अंदर हम तुझे फ़ोन में अगर कोई भी दिक्कत होगी तो फ़ोन क्या होगा, रिप्लेस करा दिया जाएगा। अच्छा, the phone started creating technical issue in spite of a proper maintenance and आपके फ़ोन का सही देखभाल रखने के बाद भी फ़ोन दिक्कत करता है। The seller denied taking any action on the complaint made by, तो सेलर तो अब मैंने बता ही दिया कि भैया वो डिनाई करेगा।
तो क्या गाइस रोनित राज जा सकता है? सो, नहीं जी, रोनित राज कहीं नहीं जा सकता क्योंकि उसके पास कोई प्रूफ ही नहीं है कि उस बंदे ने ये बात बोली थी। उसके पास तो बस ये प्रूफ होगा कि मैंने खरीदा है, बट गारंटी ली थी, उसका कहाँ प्रूफ है, तो यहाँ पर वो नहीं जा सकता। इसके बाद गाइस नेक्स्ट केस स्टडी पर बढ़ते हैं जहाँ पे हमें राइट बताना है विवेक का। विवेक एक बाइक परचेज करते हैं from a Sarnath automobiles with a written guarantee है इस पर टू रिपेयर और replace if necessary within a six months, यानी कि छः महीने के अंदर वो रिपेयर या रिप्लेस करके देगा अगर कोई दिक्कत आती है, या फिर पाँच हज़ार किलोमीटर उसकी अगर चल जाती है चलने से पहले तक की, तो यानी कि मैक्सिमम छः महीने और पाँच हज़ार तक चलना, जो भी पहले हो जाएगा उसके अंदर वो अपनी चीज़ को ठीक करा सकता है। यानी कि ढाई हज़ार चला, कोई दिक्कत आ रही है एक महीने में तो वो जाके दिखा सकता है। After covering the distance of, अभी उसने 400 किलोमीटर चलाई गाइस इन अ टू मंथ्स, दो महीने के अंदर सिर्फ 400 किलोमीटर चलाई, and the gear of the bike started giving problem, gear में दिक्कत आने लग गई। Vivek took the bike to the dealer, dealer के पास लेके गया, उसने बोला कि भैया देखो आपने तो रिटर्न गारंटी दी थी मुझे। अब he was confuse about what he should do, भैया वो कंफ्यूज है कि वो क्या करे। तो अब यहाँ पर वो अपने राइट के बारे में पूछ रहा है कि वो कौन सा राइट यहाँ पे यूज़ कर सकता है। तो राइट टू सीक रिड्रेसल जो मुझे नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर वो बात कर रहा है कि भैया मुझे ठीक करके दो, या फिर राइट टू सेफ्टी, क्योंकि उसकी फिजिकली उसको नुकसान हो सकता था अगर बाइक बीच में ख़राब हो जाती, तो राइट टू सेफ्टी और राइट टू सीक रिड्रेसल दोनों ही यहाँ पर लग रहे हैं। सो गाइस ये आज की केस स्टडी थी, आई होप आप लोगों को समझ आई होगी। अब नेक्स्ट केस स्टडी में नई वीडियोस में नई case studies के साथ मिलूंगी। अगर आप कहीं पर भी अटकते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है tabita massey, अपनी क्वेरी वहाँ पर पिक के थ्रू शेयर कर सकते हो, और कोई भी दिक्कत होती है तो मैसेज कर देना इंस्टाग्राम पर। और बस अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना with your friends. Thank you.